सी एम योगी पर फायर मुखतार के भाई अफजाल अंसारी बदला लेनी की शुरू की तैयारी अफजाल को वक्त का इंतजार जब करेंगे बी जे पी पर बड़ा प्रहार जालिम से लेकर अफजाल के जजबातों का उफान विश्वास एक दिन तुफान ज़रूर बनेंगे जितना बी एस पी सांसत अफजाल अंसारी को पी एम मोदी के खिलाब नाराज़ की नहीं है एडी सी बियाई का खौफ नहीं है बी जे पी के चाना के अमिद शाह के रणनीती में फसने का डर नहीं है उससे कहीं ज़ादा लगता है कि अफजाल अंसारी को मुख्यमंतरी योगी आदितिनाद पर गुस्ता है अफजाल के आखों के सामने इस वक्त बस एक ही तस्वीर घूम रही है उस सस्वीर में परिवार के किसी भी सलस्य का अक्ष नहीं है उस सस्वीर में है तो सिर्फ सीम योगी जिनके खिलाब मुक्तार के भाई का अंदाज आक्रमक है अफजाल तो योगी पर फायर हैं उन्हें तो बस उस दिन का इनतजार है जब उस Walmart को अपनी सियासी ताकत से वाकिव करा सकें बता सकें अभ भी उन में दम है जो बड़े से बड़े शूर्माओं की सियासत को बेदम कर दे अफजाल को CM योगी पर गुस्ता इसकदर है कि उनकी नजरों में CM योगी कुछ और ही है अफजाल का CM योगी पर आक्रमक अंदास अभी बरकरार है जबकि पूर्वांचल के बाहुबली और उनके भाई मुक्तार अंसारी CM योगी के एक्शन का शिकार बन गए कहतें फिर रहे हैं यूपी में बोलना मना है सब कुछ ठीक है हम अब कुछ नहीं कहेंगे भतीजा अबास अंसारी भी जेल में कैद होकर रह गया बड़े बड़े दावे किये थे बड़ी शातीरी से पुलिस को छकाया था लेकिन अंत में खुद ही ठकार कर फुलिस के सामने आ गए कोड के सामने सिरिंडर कर जेल में अपने आपको कैद कर लिया अफजाल और उनके परिवार की करोडों की संपत्यों पर योगी का बुल्डोजर चल गया बावजुद इसके अफजाल अंसारी सीम योगी को चुनौती दे रहे हैं मौके का इंतजार कर रहे हैं बार बार जरुता के बीच एक ही बात कह रहे हैं वो लाग सित्म करेंगे फिर भी हम न जुकेंगे अफजाल बस उस दिन का इंतजार कर रहे हैं दरसल गाजीपूर से BSP सांसद अफ़साल अनसारी पर इस वक्त E.D. से लेकर तमाम विभागों की जान चल रही है अनसारी बंधों की संपत्यों की कुर्की भी कीदा रही है इसे लेकर अफ़साल अनसारी लगतार B.J.P. और योगी सरकार पर हमला कर रहे हैं हर जगा अफसाल घूम घूम कर बस एक ही बात कह रहे हैं सरकार उनके खेद, मकान समेश सब चीन रही है हर जगा उनके और उनके परिवार के खिलाफ कारवाई हो रही है हर जगा अफसाल सीम यूगी और बीजे पी का नाम लिए बिना कह रहे हैं वो जालिम है जिसके खिलाब पूरी ताकत के साथ लड़ रहा हूँ हमें ऐसे याद रखा जाएगा जिसने जालिमों के खिलाब घुटने नहीं टेके अफजाल अंसारी ने दावा किया कि सरकार भले ही उन पर कारवाई करते रहे उनका सब कुछ ले ले ये उनकी असली दौलत नहीं है असली दौलत गाजीपुर की जरता का समर्थन है अफजाल अंसारी ने मंचस से कहा कि वो एक इतिहास शोड़ कर जाना चाहते हैं वो चाहते हैं कि लोग उन्हें इस रूप में याद करें कि एक व्यक्ति था जिसने जालिमों के खिलाब घुटने नहीं टेके जुर्म सह लिया लेकिन संगर्श जारी रखा अफजाल अंसारी ने बीजे पी का बगए नाम ये इशारों ही इशारों में कह दिया जरनता का समर्तन मिलता रहे तो वो कोट कचैहरी के रास्तों पर चलकर अपने हट की लड़ाई लड़ लेंगे अफजाल को बस 2024 का इंतजार है 2024 पर अफजाल को गजब का विश्वास है तब ही तो कह रहे है अब 2024 के लोग सबाचुनाव का वक्त भी करीब आता जा रहा है ये वो वक्त होगा जब जनता के अदालत में जन प्रतिनिद्यों का फैसला होगा भोजपुरी अंदाज में बस इतनी बात इन लोगों को रात में भी नींद नहीं आ रही है कुल मिलाकर BSP सांसल अफजाल अंसारी डिरेक्ट तो नहीं इंडिरेक्टली इशारो ही इशारो में CM योगी पर फायर है CM योगी को अपना सबसे बड़ा दुश्मन मान रहे है लग रहा है ऐसे CM योगी आतितनाद के खलाब वो बहुत कुछ करना चाहते हैं लेकिन अभी वक्त ऐसा है कि इंतजार के सिवाय अफजाल अंसारी के पास कोई चाहरा नहीं है